हेलो बच्चों, मैं बिंदु चौधरी स्वागत करती हूं आपका राजस्थान सरकार और vedanta के सीएसआर इनिशिएटिव ekaksha में, जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं mission gyan. बच्चों, हम स्टोरीज कंटिन्यू कर रहे हैं और स्टोरीज में भी हमारी जो Eveline स्टोरी है वह कंटिन्यू है, which was written by James Joyce sir. James Joyce sir की से हम बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि ये 1882 बर्थ और 1941 में इनकी डेथ हुई थी। इन्होंने नॉवलिस्ट के रूप में बहुत अच्छा परफॉर्म किया। ये शॉर्ट स्टोरी राइटर थे, ये इंग्लिश के टीचर थे और क्रिटिकल, लिटरेरी क्रिटिकल एप्रिशिएशंस भी ये लिखते थे। तो हम जेम्स जॉयस सर की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि इनका जो वर्क है बहुत ही अच्छा है और Eveline के ऊपर इनका काम करना नो डाउट बहुत ही अच्छा है। कैसे है हम आपको बताते हैं। Eveline की स्टोरी को रिकॉल करवाती हूँ मैं आपको। आ, एक फैमिली होती है जिसमें Eveline होती हैं, Eveline के दो ब्रदर होते हैं अर्नेस्ट एंड एक और इनका ब्रदर होता है हैरी, और इनके फादर होते हैं। फादर की क्या नेचर है पहले मैं आपको वो बता दूं बच्चों। फादर जो हैं वो फैमिली के प्रति डिवोटेड नहीं हैं, उनकी गलत आदतें हैं और गलत आदतों की वजह से ही इनकी जो मदर हैं उन्होंने भी बहुत स्ट्रगल किया था। हम इनकी मदर की बात करते हैं तो हम क्या कहते हैं कि Eveline की जो मदर है इन्होंने भी अपनी लाइफ में बहुत स्ट्रगल किया था और अपनी फैमिली को इवन अपने बच्चों को पालने में इनकी बहुत बड़ी भूमिका रही थी। और जिस दिन इनकी डेथ हुई थी उस दिन इन्होंने Eveline से भी प्रॉमिस लिया था कि Eveline आपको इस परिवार को बांध के रखना है, आप ही को इस परिवार की केयर करनी है। और Eveline अपनी माँ को इस चीज़ के लिए प्रॉमिस भी करती है। इधर हम देखते हैं Eveline के ब्रदर को, अर्नेस्ट को। अर्नेस्ट जो हैं वो एक चर्च डेकोरेशन का काम करते हैं, डबलिन छोड़ दिया है बट उसी कंट्री के अलग-अलग पार्ट्स में वो चर्च डेकोरेशंस का काम कर रहे हैं। हैरी अभी छोटे हैं। अब हम मुख्य पात्र की बात करते हैं, Eveline की बात करते हैं। तो Eveline जो है 19 ईयर ओल्ड गर्ल है, बहुत ही लेबोरियस है, अपनी फैमिली के लिए डेडिकेटेड है। ये अपनी माँ को किया हुआ प्रॉमिस पूरा करती हैं। इन्होंने अपनी माँ को प्रॉमिस किया था कि मैं फैमिली की टेक केयर करूँगी और इसके लिए वो केयर टेकर का काम भी करती हैं, एक शॉप में भी काम करती हैं। और जो शॉप की ऑनर होती हैं वो भी Eveline को बहुत ही सपोर्ट करती हैं और जो भी कस्टमर्स वहाँ आते हैं उन सबको लगता है कि Eveline बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही लॉजिक करेक्टर है और सब Eveline की भी रेस्पेक्ट करते हैं। इधर हम बात करते हैं Eveline और फ्रैंक के रिलेशन की। जी हाँ, Eveline जो 19 इयर्स ओल्ड होती हैं वो ये सोचती हैं कि उनके जो फादर हैं वो उनकी बिल्कुल भी केयर नहीं कर रहे हैं और धीरे-धीरे एक सेलर होते हैं, डबलिन आते हैं वो टाइम टू टाइम, जिनका नाम होता है फ्रैंक। तो Eveline जो है वो फ्रैंक से लव करने लग जाती है और कई बार उसमें क्या देखती है कि ये जो फ्रैंक है ये काइंड पर्सन है, मैनली है और इनके जो स्टोरीज़ हैं उनको सुनना Eveline बहुत पसंद करती हैं। धीरे-धीरे इन सब बातों का, फ्रैंक और Eveline की बातों का Eveline के फादर को पता चल जाता है और Eveline के फादर जो है वो बहुत गुस्सा करते हैं और Eveline को कहते हैं कि ये जो सेलर्स होते हैं ना, ये विश्वास करने लायक बिल्कुल भी नहीं होते हैं। और Eveline इस चीज़ को नहीं मानती है और एक टाइम फिक्स करते हैं फ्रैंक और Eveline कि एक्स वाई जेड डेट को हम लोग यहाँ से चले जाएंगे और उसके लिए जो फ्रैंक है वो बोट तक का इंतज़ाम करके रखता है। वहाँ पे जो जहाज़ होता है उसमें फ्रैंक तो चढ़ जाते हैं बट Eveline जो है वो रैंप पे चढ़ के रेलिंग पे ही अपना हाथ पकड़ के खड़ी रहती हैं। क्यों खड़ी रहती हैं? Because she felt guilty for this one. उन्हें गिल्टी फील होता है, उन्हें अपनी माँ की बात याद आती है कि बेटा आपको अपनी फैमिली का केयर टेकर बन के रहना है, आप ही को इन दोनों भाइयों को बड़ा करना है। कई सारे सर्कमस्टांसेस होते हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं जो Eveline को रोकती हैं कि आप ये गलत डिसीज़न ले रही हैं। एक तरफ तो Eveline के दिमाग में चल रहा होता है कि जो प्रिस्ट हैं वो भी तो डबलिन छोड़ के मेलबोर्न शिफ्ट हो गए हैं और मेरे फादर तो उनको बहुत ही आदर्श के रूप में देखते हैं, उनको रूम में उनकी फ़ोटो लगा रखी है और उस फ़ोटो को जो भी विजिटर्स घर पे आते हैं उनको बताते हैं कि ये प्रिस्ट हैं, ये मेरे फ्रेंड हैं और एट प्रेजेंट ये मेलबोर्न में सेटल हैं। यहाँ तक की बात होती है। एक और है कि ये अर्नेस्ट से बहुत अटैच्ड थी, तो इनको याद आती है अपनी एक फ्रेंड जिनकी डेथ हो चुकी होती है। सबसे बड़ी अर्नेस्ट की याद आती है कि अर्नेस्ट की भी डेथ हो चुकी होती है और याद आती है अपनी मदर की। तो ये जो तीन कैरेक्टर्स हैं इनके डेथ हो चुकी है, प्रिस्ट जो हैं वो डबलिन छोड़ के जा चुके हैं। तो Eveline को एक बार तो एहसास होता है कि क्या हो गया, मैं यहाँ से चला जाऊंगी तो। लेकिन नेक्स्ट टाइम उसे अपनी मदर की बातें याद आती है कि नहीं बेटा, आपको अपनी फैमिली की केयर करनी है, आपके भाइयों की आपको देखभाल करनी है। आ, उनको याद आता है Eveline को कि मैं ये जो कर रही हूँ ये गलत कर रही हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि जो फ्रैंक है वह मुझे पानी में डुबो दे या कुछ और मेरे संग गलत हरकत कर दे। तो कई सारे सरकमस्टांसेस होते हैं। वो गॉड से भी पूछती है, God I am doing good और नॉट. और यहाँ पे भी उनको लगता है कि जो गॉड है, जैसे अपन मंदिर का घंटा बजाते हैं, सेम कंडीशन उनका जो हार्ट है वहाँ पे गॉड कहते हैं no you will not go with Frank. और यहीं पे हम क्या देखते हैं, जो Eveline है वो फ्रैंक के साथ नहीं जाती हैं। उन्हें याद आता है अपने फादर के बारे में कि it's okay, मेरे फादर ओल्ड हो चुके हैं, अब वो अपना खुद का काम भी नहीं कर पाते हैं, तो अगर मैं भी चली जाऊंगी तो मेरे परिवार की देखभाल कौन करेगा, और मैंने जो मेरी माँ से वादा किया था, who will fulfil that promise. तो इन्हीं सारे सर्कमस्टांसेस का ताना बाना बुना गया है इस Eveline में। जेम्स जॉयस जो हैं वो Eveline के करेक्टर को इतना पावरफुल बताते हैं कि एक लड़की जो है वो अगर अपने संस्कारों से चले तो वो अपनी फैमिली के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट दे सकती हैं। क्यों? क्योंकि वो फ्रैंक के बारे में भी निश्चिंत नहीं थी। होप आपको स्टोरी याद आ गई होगी बच्चों। अगर स्टोरी याद आ गई है तो पार्ट सेकंड मेरे साथ शुरू कर दीजिए Question-Answer का। जी हाँ, सबसे पहले अपनी नोटबुक्स निकाल के रखिए, पेन लीजिए और मेरे साथ साथ इसको पहले हम रीड आउट करेंगे। Then after आप बार बार इसको रीड आउट करके राइट डाउन करें और लर्निंग प्रोसेस में इसे लीजिए। After all we are taking our first question. जी हाँ, और इसी फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं, ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है यह जो है Eveline और उनके भाइयों के और जो उनका फ्रेंड सर्किल होता है उनके बचपन से जुड़ा हुआ है। See this one, why were children worried while playing in the field? Field में खेलते वक्त जो बच्चे हैं उन्हें किस चीज़ की चिंता हो रही होती है? Why are they worried? See the answer. The children were worried because of their father. बच्चों का सबसे बड़ा जो चिंता करने का कारण वरी होना है वो why they are worried because of their father. Their father was violent and it's dangerous, kept them worried including their elder sister.
उनके जो फादर होते हैं वो बहुत ही वायलेंट होते हैं और इसी वजह से जो बच्चे हैं उनको एनी टाइम डर लग रहा होता है कि फादर आने वाले हैं, और जो उनके एल्डर सिस्टर है Eveline है, उन्हें भी बहुत डर लग रहा होता है। The arrival and thinking about their father always palpitated them all. उन बच्चों को खेलते वक्त हमेशा एक खटका रहता था, क्या कि पापा आने वाले हैं और पापा आके हमें डांटेंगे। Their father was a careless towards them and left everything to Eveline their elder sister. अगर हम Eveline के फादर की बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि Eveline के जो फादर होते हैं वो बहुत ही केयरलेस पर्सन होते हैं और वो सारी चीज़ों को Eveline के ऊपर छोड़ के बिल्कुल निश्चिंत होते हैं, उन्हें बिल्कुल भी अपने बच्चों की परवाह नहीं होती है। It's okay Eveline और फ्रैंक के रिलेशन में जब उन्हें पता चलता है तब वह ज़रूर इंटरफेयर करते हैं और फ्रैंक और Eveline के फादर के बीच में इस चीज़ के लिए नोकझोंक भी होती है। बट आफ्टर ऑल अगर हम Eveline और उनके बहन भाइयों के फादर का करैक्टर देखते हैं तो वो एक वायलेंट फादर के रूप में हमारे सामने आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, mention the responsibility that Eveline had to take over in her house. Eveline जो है वो अपने घर में किस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को बियर करती थी, वो घर में क्या-क्या काम करती थी, हमने आपको स्टोरी बताई है, आप होप आप इसे एग्जामिन कर पाएंगे, अपने आप इंटरप्रेट कर पाएंगे। फिर भी मेरे साथ में इसका आंसर को स्टेप बाय स्टेप देखिए और इसे मेरे साथ रीड आउट करिए। After the death of her mother, Eveline promised her mother to keep the house united. Eveline की जब मदर की डेथ होती है उस दिन रात को Eveline की जो मदर होती हैं वो Eveline से एक प्रॉमिस लेती हैं। क्या प्रॉमिस लेती हैं? कि आप इस परिवार की देखभाल करेंगी, अपने भाइयों की देखभाल करेंगी, और Eveline उसे फुलफिल भी करती हैं। तो अपनी मदर की डेथ के बाद में जैसा कि Eveline ने अपनी मदर से प्रॉमिस किया था कि वो इस फैमिली को यूनाइटेड रखेंगी, एक रखेंगी, मजबूत रखेंगी, she had to clean the dust of the house regularly. और इसी के लिए वो घर की साफ सफाई डेली करती थी। पूरा घर का जो मैनेजमेंट होता है वो सब Eveline ही करती थी। She also took care of her younger brothers Ernest and Harry. वो अपने जो छोटे बहन भाई हैं अर्नेस्ट और हैरी, दो भाई होते हैं उनके, उन दोनों भाइयों की वो बहुत ही ज़्यादा केयर करती हैं और उन्हें प्रोटेक्ट करती हैं और उनके आगे पढ़ाई का भी बहुत ज़्यादा ध्यान वो रखती हैं। She had to arrange food provisions for the family. इसके अलावा फैमिली के लिए खाना पानी का इंतज़ाम करने का काम भी Eveline के ऊपर ही था। तो इस हिसाब से हम देखते हैं कि Eveline के ऊपर हाउस की बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी। See the next question with me. How did Mister Hill react to the relationship between Frank and Evelyn? Frank और Eveline के बीच में जो रिलेशनशिप होती है, मैंने आपको स्टोरी बताई बच्चों, तो उस रिलेशनशिप के ऊपर ही बेस्ड एक क्वेश्चन है। आप इसे मेरे साथ साथ रीड आउट करिए। Mister Hill did not have a good opinion about Frank. Mister Hill जो कि Eveline हिल के फादर होते हैं, उनका फ्रैंक के प्रति बिल्कुल भी ओपिनियन सही नहीं होता है। He said that these sailors were not worthy to be believed. Mister Hill कहते हैं कि ये जो फ्रैंक हैं, ये जो सेलर का काम करते हैं, इसी तरह के दूसरे बहुत सारे व्यक्ति हैं जो सेलर का काम करते हैं। तो मिस्टर हिल की मेंटेलिटी होती है कि फ्रैंक जो सेलर है, इन लोगों के ऊपर हम कभी भी विश्वास नहीं कर सकते हैं, ये विश्वास करने लायक होते ही नहीं है। He also stopped Evelyn to meet Frank. और एक बार उनके और Eveline के बीच में भी बात हो जाती है। मिस्टर हील जो Eveline के फादर हैं, वो Eveline को क्लियर कट कह देते हैं कि आप फ्रैंक से बिल्कुल नहीं मिलेंगी। क्यों? क्योंकि फ्रैंक आपके लेवल का आदमी नहीं है। वो हो सकता है वह एक बहुत बड़ा धोखेबाज हो, because he is seller और सेलर्स पे हम बिलीव नहीं कर सकते हैं। One day they both, Frank and Mister Hill, quarreled over the matter of love between Frank and Evelyn. और इसी वजह से एक बार फ्रैंक जो है वो मिस्टर हील को मिल जाते हैं और मिस्टर हील और फ्रैंक में झगड़ा हो जाता है कि आपका फ्रैंक का और Eveline का जो रिलेशन है लव पर्पस से वो सही नहीं है, और एज ए फादर वो अपने यहाँ पे ड्यूटी निभाते हैं, वो फ्रैंक से झगड़ा कर लेते हैं कि आप मेरी बेटी को बरगला रहे हो, बहका रहे हो, आप ये काम करना बंद करिए। तो यहाँ पे as a father it's okay, अगर हम मिस्टर हिल की बात करते हैं तो ये वायलेंट फादर के रूप में है। हमने हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसे देखा बच्चों, लेकिन यहाँ पे हम एज ए डॉटर्स फादर हम क्या देखते हैं कि मिस्टर हिल जो है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बहुत अच्छे से निभा रहे हैं।
इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभ रही हैं, लेकिन Eveline क्या कर रही हैं? देखिए सबसे पहले ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है Eveline के बारे में। In what way was Eveline similar to her mother? किस रूप में Eveline जो है वो अपनी माँ के सिमिलर थी, अपनी माँ की जैसी की जैसी थी। आपको अगर हम उनकी माँ के बारे में बताया भी था मैंने और अभी भी मैं बताती हूँ, उनकी जो माँ है बहुत ही काइंड होती हैं और अपनी फैमिली के लिए डेडिकेटेड होती है। See the answer with me. Evelyn was a very obedient girl. Evelyn जो है वो बहुत ही ओबीडियंट गर्ल थी। She fulfilled the promise that she had made to her mother. और हम क्या देखते हैं कि जो Eveline है वो अपनी मदर से की गई प्रॉमिस को पूरा करती हैं, वो सेटिस्फाई करती हैं कि उनकी मदर ने डेथ वाली रात को जो उनसे प्रॉमिस किया था वो उसको पूर्ण करने में लगी हुई थी। She took care of her two younger brothers carefully. और उनके जो दो छोटे भाई थे अर्नेस्ट एंड हैरी, तो Eveline अर्नेस्ट और हैरी की बहुत अच्छे से देखभाल करती हैं। She also arranged food provisions for them. न सिर्फ देखभाल करती हैं बल्कि उनके खाने पीने का इंतज़ाम भी Eveline ही करती हैं। इसके साथ में ही Eveline घर की साफ सफाई का कार्य भी पूर्ण रूपेण अपने ऊपर लेके रखी हुई हैं। She did not pay any heed to her father's violent behavior. और कई बार उनके फादर गुस्सा भी कर जाते थे, जैसा कि हम जानते हैं कि उनके फादर का जो बिहेवियर है वो वायलेंट था। वो अपनी वाइफ के प्रति भी वायलेंट थे और बच्चों के प्रति भी थे। और आफ्टर मदर्स डेथ सारे जो गुस्सा था वो Eveline के ऊपर आता था, लेकिन Eveline बहुत ही पेशेंटली, बहुत ही कामली अपने फादर के गुस्से को बियर करती थी, वो अपोज नहीं करती थी फादर को। In this way she was like her mother. और इसी तरह से हम क्या देखते हैं कि वह जो है एकदम अपनी मदर की तरह ही थी। तो उनकी मदर जो है वो बहुत ही अच्छी थी। उनकी जो मदर हैं उनका कैरेक्टर मैंने आपको बताया, फर्स्ट पार्ट में भी बताया, अभी स्टोरी स्टार्टिंग में भी बताया बच्चों कि उनकी जो मदर का कैरेक्टर होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। उनकी जो मदर है वो इवन जो इटालियंस वायलेंस बजाते थे उनको भी कुछ पैसा इत्यादि दे देती थी, लेकिन मिस्टर हिल को ये चीज़ बिल्कुल नहीं पसंद थी। देखिए इसी को हम Question-Answer में लेते हैं।
Damn Italians coming over here. Who said this? What does this reflect about his character? Damn Italian coming over here. जो डैम इटालियन हैं वो यहाँ पर आ जाते हैं। यह किसने कहा और इसके पीछे कहने वाले का क्या रूप सामने आ रहा है, इसी को हम आंसर के रूप में देखते हैं बच्चों। These words were said by Eveline's father when there was an organ player at the avenue. होता क्या है, इटालियन एक ऑर्गन प्लेयर होता है, वो सड़कों पे घूम घूम के अपना जो ऑर्गन है उसे बजा रहे होते हैं और जो आसपास के गली मोहल्ले के लोग होते हैं वो उनको कुछ ना कुछ अमाउंट है या खाने की चीज़ें हैं वो उन्हें दे देते हैं। तो ऐसा ही एक बार हुआ कि एक ऑर्गन प्लेयर जो है वो गली में से जा रहे थे, तब Eveline के फादर ने क्या कहा, damn Italians come over here. ये जो इटालियंस है ना ये यहाँ पे आ जाते हैं। इसके पीछे क्या करेक्टर झलक रहा है वो भी हम देखें। Eveline's mother was sick. Eveline की जो मदर होती हैं वो सिक होती हैं, बीमार होती हैं। She gave the organ player some money. वो बीमार होती हैं लेकिन वो जैसे ऑर्गन प्लेयर वगैरह जो बजाने वाले होते हैं उनको वहाँ पे आता जाता देखते हैं तो वो कुछ रुपए निकाल के ऑर्गन प्लेयर को दे देती हैं। At that time he said these words. और उसी समय जो मिस्टर हील हैं, Eveline के फादर हैं, उन्होंने ये शब्द कहे थे। This shows that Eveline's father was full of proud and treated ill with the poor. और यहाँ पे हम क्या देखते हैं, जो Eveline के फादर है वो बहुत ही प्राउडी पर्सन है और वो पुअर पीपल से बहुत ही इल ट्रीटिंग बिहेवियर करते हैं। तो यहाँ पे हम उनके Eveline के फादर का बिहेवियर देखते हैं, उस करेक्टर को देखते हैं जो ना सिर्फ अपनी फैमिली के लिए इर्रेस्पॉन्सिबल है, प्लस वो दूसरे लोगों से भी ऐसे ही बर्ताव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखते हैं बच्चों, तो हम ऑर्गन प्लेयर वाला जो क्वेश्चन है उसी के ऊपर देख के Eveline का जो एटीट्यूड है उसको देखते हैं। What does the organ player's appearance signifies to Eveline when she decides to leave? Eveline जो हैं वो अपना घर छोड़ के फ्रैंक के संग जा रही होती हैं और उस दरमियान उनको ऑर्गन प्लेयर की बातें, ऑर्गन प्लेयर के लिए क्या-क्या बातें हुई वह चीज़ें दिमाग में आती हैं। तो ये क्या सिग्निफाई करती हैं Eveline के लिए, इसी को इस प्रश्न के उत्तर में हमें लेना है।
Eveline could hear the organ player who was playing in the street. Eveline जो है ऑर्गन प्लेयर को सुनती हैं उस समय जो कि एक गली से गुजर रहे होते हैं और ऑर्गन प्ले कर रहे होते हैं। She reminded of her mother, और उसी समय उनको अपनी माँ की याद आ जाती हैं। क्या थी माँ की यादें? जब उनकी माँ बीमार थी तो ऑर्गन प्लेयर जब भी गली में से आते थे तो वो कुछ अमाउंट उन ऑर्गन प्लेयर्स को दे देते थे, जिससे उनके जो हस्बैंड थे मिस्टर हिल जो है वो बहुत ही नाराज़ रहते थे। तो यही चीज़ें Eveline के माइंड में घूम रही होती हैं। She made a promise to her mother to keep the home together. उन्हें याद आता है कि मैंने मेरी मदर से प्रॉमिस किया था कि मैं इस घर को जोड़ के रखूंगी, इस घर को टूटने नहीं दूंगी, इस घर की देखभाल करूंगी। She also remembered the last night she spent with her mother. और उसे वह अंतिम रात याद आ जाती है जो उनकी माँ की अंतिम रात थी। जी हाँ, जिस दिन उनकी मदर की डेथ हुई थी वह रात Eveline को अपने दिमाग में घूम रही प्रतीत होती हैं। She was very ill that night. उस दिन Eveline की जो मदर हैं बहुत ज़्यादा बीमार थी। It gave her a strange feeling. और वह जो चीज़ें हैं, वह जो दिमाग में उनके सब चीज़ें घूम रही होती है, यह Eveline को बहुत ही स्ट्रेंज फीलिंग देती हैं। और हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं Eveline को फ्रैंक के साथ जाने से रोक भी रही होती हैं। एक और बात हम बात करें, हम Eveline के सेक्रीफाइसेस की बात कर रहे हैं तो हम यह भी देखें कि write about the family of Eveline. Eveline की जो फैमिली है उसमें कौन-कौन है, कैसे हैं, यही हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। सबसे पहले हम स्टेप बाय स्टेप चलें बच्चों, तो हम क्या देखते हैं, Eveline's mother is dead. Eveline की जो मदर हैं वो बीमारी की वजह से मृत्यु को प्राप्त हो चुकी होती हैं, उनकी डेथ हो चुकी होती हैं। Her father never pays attention towards his three childrens. उनके जो फादर हैं वो इन तीन बच्चों के प्रति बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे होते हैं। She has two brothers, Ernest and Harry. Evelyn के दो ब्रदर थे, एक का नाम अर्नेस्ट था और दूसरे का नाम हैरी था। Eveline के जो फादर होते हैं मिस्टर हिल, ना तो वो Eveline पे ध्यान देते हैं और ना अर्नेस्ट और हैरी के ऊपर बिल्कुल भी अटेंशन पे करते हैं।
Eveline has to do all for the sake of her brothers. और Eveline को ही अपने भाइयों के लिए सब कुछ करना होता है, बेटरमेंट के लिए उनको खाना बना के देना है, उनके लिए अरेंजमेंट्स करने हैं, घर की देखभाल करनी है, सारा काम कौन करेगा? Eveline करेंगी। Her brother Ernest is in the business of decorating the church. उनके जो ब्रदर होते हैं अर्नेस्ट, उनका क्या काम होता है? वो चर्च को डेकोरेट करने का काम करते हैं और डबलिन से इधर उधर यात्रा करते रहते हैं डेकोरेटिंग बिजनेस के पर्पज से। Eveline's father sometimes help them, but for this help she has to make a lot of efforts. Evelyn के फादर हैं वो कभी-कभी इन तीनों बच्चों की देखभाल कर देते हैं, कभी-कभी उनकी केयर कर देते हैं, हेल्प कर देते हैं, परंतु इन सब के लिए Eveline को बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। और हम कह सकते हैं ओवरऑल जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो सिर्फ और सिर्फ Eveline के ऊपर ही आई हुई होती हैं। अर्नेस्ट जो है वो कुछ अमाउंट अपने फादर को भेजते भी हैं और उस अमाउंट से कुछ एक अमाउंट जो है वो Eveline एफर्ट्स करके अपने फादर से लेती हैं, बाकी उनके फादर खुद ही उसे यूज़ में ले लेते हैं। बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं तो हम क्या देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो Eveline के सैड मूड के ऊपर लिया गया है। Eveline का मूड सैड क्यों है हमें पता है, बट उसका रिजल्ट भी क्या है, अच्छा ही होगा, ये भी हमें पता है। तो फर्स्ट हम इस क्वेश्चन को रीड आउट करते हैं। Why was Eveline in a sad mood that evening? उस शाम को Eveline जो है वो बहुत ही बुरी तरह दुखी हुई हुई थी, उनका जो मूड है वो बहुत ही दुख भरा था। तो what is the reason behind this, इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है, क्यों उनका मूड सैड था? इसी का आंसर हम देखते हैं बच्चों। Evelyn was in a very sad and tired position. Evelyn बहुत ही दुखी और थकी हुई अवस्था में थी। उनका जो पोजीशन है बहुत ही टायर्ड पोजीशन में वो अपने आप को फील कर रही थी। She was in a kind of fix, और एक तरह से वो स्थिरता में आ जाती हैं कि मैं क्या करूं और क्या ना करूं वाली पोजीशन उनके सामने आ रही थी। She had to look after her brothers and on the other hand there were great problems and no support from her father. सबसे पहले अगर हम Eveline की बात करते हैं तो Eveline का हम क्या देखते हैं कि फैमिली में सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी होती है वो Eveline की अपने भाइयों के प्रति रहती है और भाइयों के प्रति वो अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभाती है। साथ में उसको एक और प्रॉब्लम होती है, क्या होती है कि उनकी फादर की तरफ से उनको बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं मिलता है।
Contrary to it, she was in love with a boy with whom she could live happily. एक और हम यहाँ पे कॉन्ट्रेरी देखते हैं, विरोधाभास देखते हैं। क्या देखते हैं कि एक तरफ तो वो अपनी फैमिली के लिए स्ट्रगल कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ वो एक ऐसे लड़के के प्रेम में है जिसको, जिसको देखकर उसको ऐसा लगता है कि मैं इसके साथ हैप्पीली रह सकती हूँ, खुशी-खुशी रह सकती हूँ। She thought whether she should go or not with him. और यही रीज़न होता है कि वो सोचती है कि क्या मैं फ्रैंक उस लड़के के साथ में घर छोड़ के जाऊं या ना जाऊं। तो यहाँ पे हम जो Eveline का मूड है, अपने आप से जो Eveline है संघर्ष कर रही हैं, स्ट्रगल कर रही हैं, अपने इनर, अ, सेल्फ से स्ट्रगल कर रही हैं, उस मूड को हमने देखा। और हम क्या देखते हैं कि जो ऑथर होते हैं जेम्स जॉयस जो है, वो वहाँ का जो स्टेशन होता है उसका बहुत अच्छा वर्णन करते हैं। उसके ऊपर एक और बेस्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, see how is the station described by the author. Author ने स्टेशन को कैसे डिस्क्राइब किया था, इसी को हम आंसर में लेते हैं। देखिए बच्चों, the station was full of crowd. जैसे नॉर्मली हम हर स्टेशन को देखते हैं तो यहाँ पे भी ऑथर ने भी वही चीज़ का क्रिएशन किया है। The station was full of crowd, it was swing with crowd. बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा भीड़ थी वहाँ पे। देयर वर मैनी सोल्जर्स, वहाँ पे ज़्यादातर किसकी भीड़ थी? सोल्जर्स की भीड़ थी। सोल्जर्स बच्चों किस कलर का बैग लेके चलते हैं? सोल्जर्स का अमूमन हम देखते हैं उनके पास में जो उनका ब्राउन कलर का बैग है वह संग में चलता है। तो यहाँ पे भी ऑथर ने भी इसी कंसेप्ट को लिया है। They all had brown bags with them. जितने भी सोल्जर्स वहाँ स्टेशन पे थे सबके पास में ब्राउन कलर के बैग थे। There was a mass of boat, बहुत सारी बोट्स भी वहाँ पे स्टेशन पे थी। She could glimpse the black mass. जो Eveline है वो क्या देखती हैं कि चारों तरफ जो है ब्लैक मास बहुत ज़्यादा है, अश्वेत लोग हैं वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे हैं। The boat was whistling, boat सीटी बजा रही होती हैं। It means उनके डिपार्चर का टाइम होता है, उनके बोट के वहाँ से लंगर से निकलने का वह टाइम होता है। It was looking mournful to Eveline, और यही जो सब है वो Eveline को दुखी कर देते हैं। She found herself alone in the crowd. वो इतनी सारी भीड़ में भी अपने आप को अकेला महसूस करती हैं। तो यहाँ पे हम Eveline को देख रहे हैं, Eveline के बारे में बात कर रहे हैं। तो हम ऑथर के पॉइंट ऑफ व्यू से जब Eveline स्टेशन पे खड़ी होती हैं उस चीज़ को हम रिकॉग्नाइज करते हैं कि ऑथर ने बहुत ही अच्छा डिस्क्रिप्शन स्टेशन का दिया है। नेक्स्ट हम एक लास्ट हमारा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं, उसको अगर हम देखते हैं तो हम क्या देखते हैं बच्चों? What did Eveline think about her father and brothers that evening? Eveline उस दिन शाम को अपने फादर और अपने ब्रदर्स के बारे में क्या ओपिनियन रखती हैं और वो क्या रिएक्ट करती हैं? आपको पता है कि वो कौन सी शाम है? रिकॉग्नाइज करिए उस शाम को। उस शाम को जब वह एकदम सैड मूड में थी, जब वो फ्रैंक के संग जाना चाहती थी लेकिन वो फ्रैंक के संग नहीं गई। क्या-क्या बातें उनके दिमाग में रिवील हो रही थी? See with me with answer. Evelyn thought about her brother Ernest. Evelyn जो है अपने भाई अर्नेस्ट के बारे में सोच रही होती हैं। He was her favourite but she also liked her brother Harry. Ernest जो हैं वो Eveline के सबसे प्यारे ब्रदर के रूप में होते हैं। It's okay कि वो हैरी को भी बहुत चाहती थी, बट अर्नेस्ट के प्रति उनका विशेष लगाव था। Her father was becoming old. उनके जो फादर हैं उनके बारे में वो अपने पापा के लिए रियलाइज़ करती हैं Eveline कि जो मेरे फादर हैं वो कितने वृद्ध हो चुके हैं। She noticed that he would not be able to look after himself. Evelyn notice करती हैं कि जो मेरे फादर हैं वो तो इस पोजीशन में हैं कि वो तो अब अपने आप की भी देखभाल नहीं कर पा रहे हैं, अपने आप के भी काम अपने आप नहीं कर पा रहे हैं। He was nice to her sometimes but not always. याद करती हैं Eveline कि उनके जो फादर हैं वो बहुत ही अच्छा व्यवहार भी कई बार Eveline के साथ करते थे। It's okay, हमेशा नहीं करते थे, बट कई बार Eveline के जो फादर हैं उनके साथ बहुत अच्छा व्यवहार करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, Eveline को अपने फादर का प्लस पॉइंट, पॉजिटिव एटीट्यूड भी दिमाग में रहता है कि मेरे जो फादर हैं वो कई दिनों मेरी देखभाल भी करते थे, कई बार वो मेरे लिए टॉयज एटसेट्रा भी लेके आते थे।
If she left them she would miss them. अगर फ्रैंक के साथ में Eveline घर छोड़ के चली जाती हैं तो Eveline न सिर्फ अपने फादर को, ओल्ड फादर को मिस करेंगी, साथ ही फ्रैंक के साथ जाने से अर्नेस्ट और हैरी को भी वह मिस करेगी। There was no other chance to meet them. और अगर एक बार Eveline जो है वो अपने घर को छोड़ के चली जाती हैं तो सेकंड चांस उनको नहीं मिलेगा कि वो अपने फादर से और अपने भाइयों से, अर्नेस्ट और हैरी से मिल सके। और इसीलिए हम क्या देखते हैं कि Eveline जो है इन द लास्ट क्या डिसीजन लेती है, याद करिए Eveline क्या डिसीजन लेती हैं। Eveline कहती हैं कि मैं फ्रैंक के साथ घर छोड़ के नहीं जाऊंगी। उसे वो सारे सरकमस्टांसेस याद आते हैं, उसे अपनी माँ से करा गरा प्रॉमिस याद आता है, उसे अप, याद आती है अपने पापा की कई अच्छी बातें, उसे अपने ब्रदर की हर अच्छी चीज़ याद आती है। अर्नेस्ट जो है वो उनके बेस्ट ब्रदर होते हैं, बट हैरी भी अपने आप में बहुत ही अच्छे होते हैं। तो ये सारे सरकमस्टांसेस जो हैं वो जेम्स जॉयक सर ने क्रिएट किए हैं Eveline के लिए। और हम क्या देखते हैं, 19 इयर्स की जो लड़की है वह अपना अच्छा और बुरा सोचती है अपनी फैमिली को बेस बनाकर। जी हाँ, फैमिली के लिए वो सेक्रीफाइस करती हैं, लेकिन उनको यह भी लगता है कि ये जो मेरे ब्रदर हैं, ये जो मेरे फादर हैं, ये जो कह रहे हैं कि फ्रैंक के साथ एज अ सेलर जो फ्रैंक है उनके साथ उनका जो लव रिलेशन है वह गलत है, वह खुद भी इस एटीट्यूड से भी सोचती हैं। वो क्या देखती हैं कि अगर मैं फ्रैंक के साथ जाती हूँ तो हो सकता है वो मुझे डुबो दे। तो कई सारे जो सरकमस्टेंसेस जेम्स जॉयक सर ने क्रिएट किए हैं वो एक तरह से बहुत ही अच्छी टीचिंग्स हैं, एक ओबीडियंट हम कह सकते हैं चिल्ड्रंस के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, कि वो अपनी ज़िंदगी में कई चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में उतारेंगे, सीखेंगे। कैसी लग रही है क्वेश्चन आंसर्स की सीरीज़ मेरे साथ में? हमने शॉर्ट आंसर क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं, लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस हम नेक्स्ट पार्ट में लेके आएंगे बच्चों। तब तक बने रहिए बिंदु के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।